निताओं की प्रवरीती और राजनीतिक मत्वकांग्शा अगर आपको जाननी है तो आपको चुनाओं का इंतिजार करना होगा क्योंकि चुनाओं आते ही निताओं का असली चहरा दिखाए देने लगता है और कौन निता कितना अपनी जनता के लिए और कितना अपनी पाटी क ले समर्पीत है या भी साफ तोर पर दिखाए देने लगता है उधारन देनी की ज़रत नहीं है क्योंकि अभी इसकी ताजा तरीन उधारन है जारकन की सबसे बड़े राजनीतिक परिवार की बड़ी बहु सीता सोरेन की जिनों ने अपनी राजनीतिक महत्वकांग्शा की इस फैसले से पहले उन्होंने 15 साल जिस पार्टी की विधायक रही ना तूनका ख्याल रखा ना पार्टी का ख्याल रखा ना ही जामा की जनता का जिनोंने उन्हें बीजेपी के खिलाफ या जेमेम की समर्थन से विधायक बनाए रखा था उनको तो यह भी ख्याल नहीं आ कि जामा विधानसभा की जनता का क्या होगा जो लगबग एक साल विधायक विहिन रहेगी खैर सीता सोरेन का नाम आचकल बागी नेताओं की लिस्ट में टॉप पर है अब राजनीतिक समिक्छकों की माने तो बागी नेताओं की लिस्ट में बड़ा उलेट फेर होने जा रहा हैं उनकी राजनीतिक मतवकांग्छा किसी से छिपी नहीं है साल 2004 से ही विधायक जी सांसत बनने को आतूर है और इस साल भी तैयारी पूरी हो गई है लेकिन कोई भी पाटी टिकट देने को तैयार नहीं सूत्रों की माने तो चमरा लिंडा ने इस साल के लोकसभा चुनाओ के टिकट के लिए सबसे पहला प्रयास बीजेपी में किया था लेकिन बीजेपी ने अपने सीटिंग सांसत सुदर्शन भगत का टिकट काट कर समीर उराओं को प्रत्याशी बना दिया है फिर कोशिश इंडिया गडबंधन में थी लेकिन कॉंग्रेस ने यहां से सुगदे प्रमान पत्र के लिए आवेदन दे दिया है जिसके बाद से ही एक कयास लगाये जा रहे हैं कि चम्रा लिंडा अब लोहर्दगा लोकसबा चुनाओ निर्दल्य ही लड़ेंगे हलां की अब तक चम्रा लिंडा राजनीतिक तोर पर मौन धरन किये हुए हैं जिसकी वज़े से बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों के लिए अलर्ट का साइरन बचता ही चला जा रहा है लोहर्दगा लोकसबा सीट में चम्रा लिंडा के दावे करने के पीछे एक बड़ी वज़ा या भी है कि वो इस छेत्र में एक मजबूत आदिवासी नेता के रूप में जाने जाते हैं और गुमला जिले के तीनों विधान सबाद छेत्र यानि कि बिसुनपूर लुहर्दगा और सीसई में सरना प्रात्ना सबा के जर्ये बहत मजबूत पकड़ बनाए हुए हैं पिछले तीन लोकसबा चुनाओ के परिनाम के आकड़े तो कुछ ऐसा ही कहते हैं चुनावी आकड़ो पर गौर करे तो साल 2004 के चुनाओ से लेकर साल 2014 तक के चुनाओ में चमरा लिंडा ने अपनी दमदार उपस्थिती से भारतिय जनता पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के प्रत्याशों की नींद उड़ा दी थी अब तक चमरा लिंडा ने दो बार निर्दल लिये और एक बार ओल इंडिया त्रीन मुल कॉंग्रेस से चुनाओ लड़ चुके हैं पहली बाद साल 2004 के चुनाओ में चमरा लिंडा लोहर दगा लोकसबा सीट से स्वतंत्र प्रत्याशी के तौर में चुनाओी मैदान में उतरे थे वस 2004 का चुनाओ कांग्रेस पार्टी के डॉक्टर रामिश्वर उरावने जीता था इस चुनाओ में उन्हें 2,23,920 वोट मिले थे जबकि दूसरे अस्थान पर रहने वाले बीजेपी के दुखा भगत को 1,33,665 वोट से संतोश करना पड़ा था वही निर्दल्य प्रत्यासी चमरा लिंडा ने 58,947 वोट लाकर सब को हैरान कर दिया था वर्स 2009 के चुनाओ में फिर एक बार चमरा लिंडा चुनाओी मैदान में थे इस बार भीवा निर्दल्य प्रत्यासी के रूप में चुनाओ लड़ रहे थे इस लोगसबा चुनाओ में भारतिय जनता पार्टी के सुदर्शन भगत चुनाओ जीत गए थे सुदर्शन भगत को इस चुनाओ में 1,44628 वोट मिले थे जबकि निर्दल्य प्रत्यासी चमरा लिंडा को 1,36345 वोट प्राप्र हुए थे तीसरे अस्थान पर रहने वाले कॉंग्रेस के डॉक्टर रामेश्वर उराओं को 1,39,600 वोट मिले थे पुना साल 2014 यानि तीसरी बार की चुनाओ में भारतिय जनता पार्टी के सुदर्शन भगत चुनाओ जीते थे इसमें उनोंग ने 2,26,666 वोट लाया था जबकि दूसरे अस्थान पर रहने वाले कॉंग्रेस के डॉक्टर रामेश्वर उराओं को 2,20,177 वोट मिले थे वहीं तीसरे अस्थान पर रहने वाले ओल इंडिया त्रीनमूल कॉंग्रेस के प्रत्याशी रहे चमरा लिंडा को 1,18,355 वोट मिले थे चुकि लोहरदगा लोकसबा सीट आदिवासी बहुल छेतर है लोहरदगा गुमला आदी छेतर में पहाड और जंगलों के बीच आदिवासों के एक बड़ी आबादी निवास करती है इसलिए अनुसूची जंजाती रिजब सीट में हमेशा से सभी प्रमुकदलों की नजर रही है लोहरदगा लोकसबा सीट में भाजपा और कॉंग्रेस के बीच पुरानी मुकाबला की परंपरा रही है लेकिन कै चुनाओं में बड़े राजनीतिक दलों के प्रतियाश्यों के पसी ने छुड़ा देने वाले चंबरा लिंडा के इस बार चुनाओं में उतरने की स्थिती में भाजपा और कॉंग्रेस के लिए या रहा असान नहीं होगी यदि चंबरा लिंडा चुनाओं लड़ते हैं तो इसका सबसे अधिक नुकसान कांग्रेस पार्टी को होगा यानि की गटबंधन को होगा खैर ये तो देखने वाली बात होगी कि इस त्रिकोन्य लड़ाई में जीत पार्टी समर्थी प्रत्याश्यों की होगी या फिर राजनीतिक महत्वकांग्शी बागे नेता की फिलाल आपको हमारा या विसलेशन कैसा लगा हमें कमेंड करके जरूर बताईएगा और लोगसमच चुनाओं से जुड़ी तमाम खबरे हम लगातार आप तक पहुँचाते रहेंगे विसलेशन के साथ तत्यों के साथ तो बने रहे हमारे साथ और जो भी नए साथ ही अब तक हमसे नहीं जुड़ पाए है हमारे चैनल यानि कि लोगतंतर 19 को लाइक फोलो सब सब्सक्राइब जरूर करें और हमसे जुड़े रहें मिलेंगे किसी नए विसलेशन के साथ लेकिन फिलहाल अब इस वक्त के लिए जुहार रहेगा